अक्षे कुमार की फिल्म Sky Force को लेकर आई बड़ी निउस ये फिल्म किस Air Force फाइट पर है बेस्ट इसकी अपडेट आई सानने और साथ ही अक्षे प्ले कर सकते हैं किस Air Force Officer का रोल 2nd October 2023 को अक्षे कुमार ने X पे अनाउंस किया कि वो एक नई फिल्म Sky Force में लीड रोल प्ले करने वाले हैं जो इंडिया की पहली और सबसे डेडली एर स्ट्राइक की अनकही सच्चाई को शोकेस करेगी अब रिपोर्ट्स की माने तो ये फिल्म इंडिया का पाकिस्तान एर बेस सरगोधा पे किये गए जवाबी अटाइक पर बेस्ट है 1965 में Indian और Pakistan Air Forces ने directly confront किया था जहां 6 सब्टेंबर को पाकिस्तानी Air Forces ने पठान कोर्ट आदमपूर और हलवारा पे Indian Air Bases पे अटेक किया और response में Indian Forces ने नेक्स डे सर गोदा पे अटेक कर दिया उस टाइम सरगोदा को Asia का सबसे fortified base माना जाता था फिर भी इंडियन पाइलेट्स ने नेक्स्टे उस पे हेवी डामिज किया सरगोधा की स्टोरी बतानी जरूरी है क्योंकि ये वो टाइम था जब पहली बार महावीर चक्र पोस्ट थमसली एक फाइटर को दिया बताया गया है कि सरगोधा पे हुए अटाक में डिफरेंट टाइप्स के एरक्राफ्ट्स जैसे की कैन्बिराज, मिस्टेरीज और हंटर्स का यूस किया गया ऑपरेशन में दो एरक्राफ्ट्स लॉस्ट हो गए एक को फ्लाइट लेटिनेंट उबी बाबुल गुहा उड़ा रहे थे जो दुश्मन के मिसाइल से गिराए गए और दूसरे को स्कौडरन लीडर अजमदा बोपाया देवाया उड़ा रहे थे उनका क्या हुआ या आज तक अन्नोन है उन्हें अक्शन में मिसिंग माना गया पाकिस्तानी फोर्सस में उन्हें कैप्चर नहीं किया तो उन्हें अक्शन में किल्ड माना गया 1979 में पाकिस्तान एफोस द्वारा 1965 वार का एक अकाउंट पब्लिश हुआ जिसमें बताया गया था कि एक Lockheed Starfighter F-104 जो PAF के Premier Jets में से एक था उसे IAF Mysterier ने डाउन किया ये ग्रुप Captain O.P. Taneja तक पहुँचा जो 13 Aircraft Contingent का लीडर था Various sources को मिलाकर reveal हुआ कि असल में Squadron Leader अजमता बोपाया देवाया जो earlier missing reported थे उन्होंने ही Lockheed को डाउन किया था और अपने बाकी contingent members की lives बचाई थी जो घर वापिस आ रहे थे 1988 में देवाया को पोस्ट थमसली महावीर चक्र से ओनर किया गया जो उनकी wife ने रसीफ किया sources के according debutant वीर पहाड़िया squadron leader देवाया का रोल प्ले कर रहे हैं और अक्षे कुमार group captain O.P. Taneja का रोल निभा रहे हैं Film 2nd October 2024 को release होने वाली है और इसे Sandeep Kevlani और Abhishe Kapoor direct कर रहे हैं इस film में निम्रत कौर और सारा अली खान भी में रोल्स में है झाली है झाली है झाली है झाल का रहा है